समस्याओं का समाधान RishiChintan से। हमारे एक मित्र आत्मोन्नति के लिए गृह त्याग करके ऋषि मुनियों जैसा जीवन जीना चाहते हैं, क्या यह उचित है? समाधान। हमारे पूर्वज ऋषि मुनियों को ठीक तौर से पहचानने में लोग बड़ी भूल करते हैं। ऋषि मुनियों के जीवन पर गंभीरतापूर्वक दृष्टिपात किया जाए तो उनकी सच्ची आत्मोन्नति के प्रमाण प्रत्यक्ष हो जाते हैं। जंगलों में जाकर रूखा सूखा खाकर अकर्मण्य आलसी अजगरों की तरह वे नहीं पड़े रहते थे, वरन वहां जाकर जनसाधारण की सेवा के लिए अधिक से अधिक काम करते थे। ऋषि द्रोणाचार्य ने शस्त्र विद्या में स्वयं पूर्णता प्राप्त की और अनेक को उस विद्या में पारंगत बनाया। चरक ऋषि ने चिकित्सा शास्त्र की महत्वपूर्ण शोध की। सुश्रुत ऋषि ने शल्य क्रिया सर्जरी का आविष्कार किया। पाणिनि ने व्याकरण शास्त्र की रचना की। आर्यभट्ट ने खगोल विद्या के मर्मों की खोज करके ज्योतिष शास्त्र बनाया। ऋषि वासिष्ठ ने अपने उपदेशों से राम को मर्यादा पुरुषोत्तम राम बना दिया। परशुराम ऋषि ने अपने प्रचंड बाहुबल से पृथ्वी को अत्याचारियों के रक्त से रंग दिया। नारद ऋषि का प्रचार कार्य इतना प्रबल था कि वे एक घड़ी से अधिक एक स्थान पर नहीं ठहरते थे और इस युग में जो कार्य अनेक अखबार और पब्लिसिटी ऑफिसर मिलकर नहीं कर पाते, उतना काम उस समय अकेले नारद कर लेते थे। ऋषि विश्वामित्र ने अलग ही सृष्टि रच दी। ऋषि व्यास ने अष्टादश महापुराण रचे। योगी चाणक्य ने अर्थशास्त्र और कूटनीति शास्त्र के अपूर्व विज्ञान की रचना की। एक भी ऋषि मुनि योगी का जीवन ऐसा नहीं पाया जा सकता जिसमें लोक सेवा के महान कार्य समन्वित न हो। आत्मशक्ति की उन्नति के लिए वे योगाभ्यास भी करते थे, पर वह होता इसी प्रकार था जैसे प्रातःकाल अधिक काम करने की शक्ति प्राप्त करने के लिए हम निद्रा लेते हैं या कुश्ती लड़ने का बल बढ़ाने के लिए दूध पीते हैं। रहन सहन को कम खर्चीला वे इसलिए बनाते थे कि अपने निजी झंझटों को पूरा करने के लिए कम परिश्रम करना पड़े और अपनी अधिकांश शक्ति का उपयोग लोक सेवा अथवा परमार्थ के निमित्त हो सके। यह मानना भी गलत है कि हमारे ऋषि मुनि योगी स्त्री बच्चों को त्याग देते थे।
सच तो यह है कि शायद ही कोई ऋषि रहा हो जिसने अविवाहित जीवन बिताया हो, अन्यथा पुराण साक्षी है कि सभी ऋषियों के पत्नियां और संतानें मौजूद थीं। ऋषियों के जीवन पर थोड़ा सा प्रकाश इसलिए डाला गया है कि नकलची लोग पूरी बात को समझें और तब उसका अनुसरण करें। बाल बच्चों को भटकता छोड़ कायरता के साथ कर्तव्य धर्म की अवहेलना करते हुए घर त्याग कर भाग जाना और भगवान भजन करने की झूठी आत्मवंचना के बहाने भीख के टूक खाकर अकर्मण्यतापूर्वक जीना न तो योग है, न संन्यास है, न स्वार्थ है और न परमार्थ है। पुस्तक समस्याओं का समाधान RishiChintan से पृष्ठ छाछठ। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट करें और अपनों के साथ शेयर ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल RishiChintan को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। धन्यवाद।